हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? Jai maa tarot में आपका स्वागत है। Jai maa tarot आपका अपना टैरो। गाइस, Jai maa tarot की जनरल रीडिंग का टॉपिक है उन उनके दिल में आप हो या कोई और। जी हाँ, आज का टॉपिक है उनके दिल में आप हो या कोई और। ये reading he she same gender, married unmarried सभी लोगों के लिए है। कलेक्टिव कलेक्टिव और timeless reading है। आप इसे जब चाहे देख सकते हो, जितनी रेजोनेट हो रख लेना, बाकी छोड़ देना। लेकिन ये पक्की बात है कि जनरल रीडिंग भले ही है, बहुत सारी क्लैरिटी के साथ मिलेगी आपको एक एडवाइस जो होगी आपके रिश्ते में बेहद ही कारगर। तो गाइज, जो लोग चैनल में पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और ये वीडियो देख के बाद में लाइक भी कर दें, शेयर भी करें। तो चलिए देखते हैं उनके दिल में आप हो या फिर कोई और। तो क्या करना है हमने आज इस बंदे की जिसको आप प्यार करते हो, जो मीठी मीठी बातें करता है, <clears throat> उसके लिए देखना है कि ये खाली बातें ही तो नहीं है। फर्स्ट कार्ड क्या आता है देखते हैं। The chariot. Guys, ये तो कमाल हो गया। अगर इसकी जगह कुछ फाइव ऑफ सोर्ड्स आता तो पक्की बात है आप लोगों का दिल टूट जाता। चैरियट है, मेजर अरकाना का कार्ड है ये guys. Wow, six of cup. Scenario तो पूरा बनेगा रीडिंग के पत्ते जब पूरे कार्ड आ जाएंगे। Nine of cups, queen of pentacles. उनके दिल में आप हो या कोई और। एस ऑफ सोर्ड्स। चलो देखते हैं नीचे वाली लाइन में कौन से कार्ड आते हैं। King of cups, wonderful. आपको तो पता नहीं, मुझे तो कार्ड निकालते बेहद खुशी हो रही है। ये तो रीडिंग टेन ऑफ सोर्ड्स, आप देख रहे हो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के नीचे ही टेन ऑफ सोर्ड्स आया। स्टार, मेजर अरकाना का the star. Eight of cups, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। तो क्या है गाइस, यहाँ चारों साइन आए हैं। अर्थ साइन भी है, अर्थ साइन भी है, एयर साइन भी है, फायर साइन भी है, वाटर साइन भी है। बॉटम में क्या आया है, आप और भी खुश हो जाओ। जी हाँ, मेजर अरकाना का सबसे लास्ट कार्ड द वर्ल्ड। तो देखते हैं आज के इस आपका जो पर्सन है जिसको आप बेहद प्यार करते हो, उसके दिल में कहीं और तो नहीं है कुछ जो आपको बता नहीं पाता। गाइस पहले हम थोड़ा सा पास्ट में चलते हैं, सीधा आगे का रिजल्ट निकालना अच्छा नहीं होगा। देखिए ये जो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है ना, ये आपकी शो हुई हुई है। और नीचे टेन ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड जो है वो ये बता रहा है कि ये पर्सन ने कहीं ना कहीं आपका मन बहुत बुरी तरह दुखाया है, बहुत दिल से आपको घायल करा है, प्यार से पीछे से वार करा है। आपको ऐसा लगता है कि जैसे किसी से जान छुड़ानी, पीछा छुड़ाना, किसी रिश्ते के लिए मना भी नहीं करना और हालात ऐसे पैदा कर देने कि सामने वाला थोड़ा सा मजबूर हो जाए। आप इस चीज़ को लेके बहुत दुखी हो, काफ़ी समय से आपका पर्सन का वेट भी कर रहे हो और हो सकता है वो वेट कमिटमेंट का हो, मैरिज का हो, या ये पर्सन कहीं गया है उसके आने का हो। तो ये पर्सन मैरिज का जहाँ पे ज़्यादा आ रहा है, कमिटमेंट का ज़्यादा आ रहा है। तो ये पर्सन जो है आपको इस एनर्जी में इसने छोड़ा है, आपको दुख तकलीफ मिला है अपने इस रिश्ते में, आपको दुख तकलीफ मिला है इस रिश्ते में। आपको इतनी उम्मीद नहीं थी कि ये बंदा या बंदी आपको ऐसा पी, पीठ पीछे छुरा घोंपना, पीठ पीछे छुरा घोंपा इन्होंने। ये पर्सन ने आपको बहुत बुरी एनर्जी में, ये एक सैड एनर्जी होती है, ये क्वीन ऑफ कप्स की होती है, आपको क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी कि काफ़ी टाइम से आप उदास हो, आपका दिल टूटा हुआ है, बहुत दुखी हो। तो ये पर्सन देखते हैं ना आपका प्यार भरे कप ठुकरा के आगे निकल गए। आपका प्यार मोहब्बत इतना था आप दोनों के बीच में, ये इंसान आपको छोड़ के चला गया है। लेकिन इस टाइम आपकी एनर्जी काफ़ी लो है, काफ़ी परेशान हो आप। ये बंदा भले ही आपसे दूर चला गया है, आपको उसने इस हालत में छोड़ा है, कहीं ना कहीं ये परेशान भी है। ये जो कार्ड है ना, ये ये बताता है कि ग्रहण लगा हुआ, वक्त फेवर में नहीं था आपके, आपके और इस पर्सन का वक्त फेवर में नहीं था। ये चीज़ें जो है तभी फेस हुई है। अकेले ये अब खुद भी दुखी रहता है। और द स्टार का कार्ड ये बताता है, द स्टार का कार्ड बताता है कि ये इंसान जो है अपने आप को हील करने की कोशिश करना चाहता है, कर रहा है, और अपने रिश्ते को भी हील करने की कोशिश कर रहा है। अपने आप को हील करेगा क्योंकि ये इस एनर्जी में है ना कि इसको हील होने की बहुत ज़रूरत है। तो ये अपने आप को हील कर रहा है। अकेले बैठ के ये काफ़ी आपके बारे में सोचता है। अब तन्हा तन्हा अकेला अकेला रहता है। इसको लगता है कि इतना प्यार ठुकरा के ये भी कोई सुखी नहीं है। जो इन्होंने आपके साथ गलत करा, मिसबिहेव करा या किसी तरह का भी चीट किया है, उस चीज़ को लेके ये समझ रहे हैं और इनको काफ़ी गिल्ट भी है। उस टाइम भले ही आपको अकेला छोड़कर चले गए। वो मैं आपको मैंने बताया कि ये जो था ना, ये कार्ड बता रहा है कि वो आपके रिश्ते में उस टाइम एक समय ख़राब था जिसने आपको इस चीज, इन चीज़ों में पहुंचाया। तो गाइज, आपके उनके दिल में आप हो या कोई और, तो मैं आपको बता दूं कि उनके दिल में आप, उनके दिल में आप हो। देखिए, ये इंसान को अपनी गलतियों का पछतावा है, अच्छे बुरे की समझ आ गई है इसको। ये आपकी तरफ बढ़ता हुआ आना चाहता है, यानी कि आ रहा है। या चैरियट का कार्ड बताता है कि एक समझ बूझ के साथ अपने आप को हील करके, अपने आप को स्ट्रोंग करके आपकी तरफ आना चाहता है। हो सकता है ये पर्सन जो है आपका कोई रिश्तेदारी में पुराना हो, कोई चाइल्डहुड फ्रेंड हो, कोई स्कूल का या दफ्तर का कलीग हो, जिसके साथ आपकी रिलेशन थे या रिश्ता था। तो ये इंसान उस चीज़ का भी वेट कर रहा है कि कोई ना कोई ऐसा ओकेजन हो, ये हमेशा सोचता है कि आप इनको दिखें, आपसे ये कहीं ना कहीं कांटेक्ट बढ़ाए। उस इंसान के दिल में आप हो, क्योंकि ये किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि ये प्यार तो बहुत बहुत करता था, सिचुएशन और डिमांड की तरफ चलते रिश्ता अभी भी गड़बड़ाया हुआ है। मैं आपको बताया कि आप हो सकता है कमिटमेंट का लेट कर, वेट कर रहे हो, मैरिज का वेट कर रहे हो, तो उस वजह से ये काफ़ी परेशान है, लेकिन आपको ये प्यार बहुत करते हैं। हो सकता है इनकी जो फील्ड है कोई ठेकेदारी में हो, ये अपने काम से संतुष्ट है। ये नहीं है कि इनके काम धंधे की या बिजनेस कारोबार की, उससे ये संतुष्ट है, उसमें इनको कोई दिक्कत नहीं। ये आपको लव, प्यार, मोहब्बत में आगे बढ़ा के खुशियों के साथ अपनी लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं, क्योंकि जो हमें यहाँ मिला है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड, ये बताता है कि ये पैशनेट होके आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके साथ मैरिज तक चीज़ें आगे ले जाना चाहते हैं। लेकिन हमारे को मिला हुआ है reunion और रिकन्सिलेशन का कार्ड, जहां मैंने बताया कि हो सकता है कि आप उनका वेट कर रहे हो कमिटमेंट का, या वैसे वेट कर रहे हो, तो आप लोगों का reunion और रिकन्सिलेशन होना पक्का है, क्योंकि हमें मिला हुआ है एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, जो कहता है कि जो अपने पर्सन का वेट कर रहे हैं इन फ्यूचर वो वे इंतज़ार जो है ख़त्म होने वाला है। इस इंसान के दिल में आप हो, ये दिल से आपको चाहता है, आपकी तरफ बढ़ना चाहता है, आपको गिफ्ट देना चाहता है, कोई ना कोई नए सिरे से अपने इस रिश्ते की शुरुआत करके चीज़ें जो है मैरिज तक ले जाना चाहता है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसको अपनी पास्ट की चीज़ें की या इस टाइम जो नाराज़गी चल रही है उस चीज़ का इसको अफसोस है। आपको छोड़ के जाना या आपका दिल दुखाना इसको अभी तक नहीं पता था, लेकिन अब पता है। तो ये क्या है, एक वक्त था, जैसे मैंने आपको बताया ना कि ये एक जो है अभी आपका थोड़ा सा चल रहा है, जैसे ही ये आ, कर्मा का साइकिल ख़त्म होगा ना एक वक्त का, वैसे ही चीज़ें जो है दोबारा अपने ठीक रंग में आने शुरू हो जाएगी। तो यहाँ क्या है, जितनी मर्जी बुरा बुराइयाँ हैं, जितनी मर्जी कमियाँ हैं, ये एक ऐसा चांस है कि ये ज़रूर लेना चाहता है। इसके दिल में आप हो, क्योंकि ये देखिए आपको प्यार करते हुए कप ऑफर कर रहा है, गिफ्ट दे रहा है, और यहाँ आपके लिए प्यार का भरा हुआ कप लेके खड़ा है। आपकी तरफ दो दो एक्शन के कार्ड है, दो दो एक्शन के कार्ड ये बताते हैं कि इस, इस इंसान के दिल में ये आप हो। अगर कोई डेविल का कार्ड होता या कोई वैसे भी लव का होता ना, तो उसमें भी थोड़ा सा डाउट था। ये दो दो कार्ड जो आया ना, ये आपके रिश्ते को मजबूत के लिए और आपको प्यार करते हैं, आपके, आप उनके दिल में हो, भले ही इस इंसान ने आपको इस एनर्जी में पहुंचाया है, वो एक वक्त आपका जो था फेवर में नहीं था। कर्मा का साइकिल है, जैसे जैसे गुजरता जाएगा वैसे वैसे जो है चीज़ें क्लियर होती जाएगी। तो ये इंसान के दिल में ten hundred and ten percent आप हो, क्योंकि हमें जो कार्ड मिले हैं सब यही बता रहे हैं। तो चलिए देखते हैं, अगर आप इस एनर्जी में हो, आप इस एनर्जी में हो तो आपके लिए एडवाइस कार्ड जो है कौन सा निकलता है। एक कार्ड निकालना तो बनता ही है अगर आप इतने परेशान हो। शांत हो जाइए, ये कार्ड बता रही है ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे, ये दिल से चाहते हैं आपको। उनके दिल में यहाँ कोई और लेडीज़ या कोई और किसी की चीज नहीं आई फिगर, या कोई फाइनेंस आया। देखिए गाइस, नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है और बॉटम, बॉटम में क्या आया है आप देख लीजिए, बॉटम में आया है व्हील ऑफ फॉर्चून। तो गाइस नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया हमें एडवाइस के तौर पर। देखिए सारा बताती हूँ आपको। ये देखिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है जो ये बता रहा है कि अगर आपने दिल पे ज़्यादा चीज़ें ले रखी हैं तो इतना ज़्यादा होपलेस होने की, बिल्कुल हाथ पैर ढीले छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये एक वक्त का तकाजा है, जैसे ही निकलेगा एक किरण ऐसी होगी सूरज की जो आपकी लाइफ में रोशनी भरेगी। तो आपने इस क्या करना है, अपने अंदर से, अपने आसपास से, अपने आसपास के माहौल से, अंदर से सारी जगह से नेगेटिविटी रिमूव करनी है। क्या है, खाली अपने अंदर से, अपने दिमाग से, यहाँ तक कि आपके आसपास भी जो लोग बैठते हैं, जो रिश्तों को लेके ख़राब बातें करते हैं, नेगेटिविटी वाली बातें करते हैं, जो नेगेटिव छोड़ते हैं, उनके को आपको बच के रहना है। जैसे जैसे आप पॉजिटिव होते जाओगे, ये आपका जो कर्मा का साइकिल है जल्दी क्लीन होता हुआ आपकी तरफ आएगा। क्योंकि यहाँ हमें मिला है बॉटम में एडवाइस कार्ड में व्हील ऑफ फॉर्चून, वो जो बता रहा है कि वक्त बेहतर आएगा, बढ़िया आएगा, लेकिन आपको क्या करना है। यहाँ फिर मैं कहूँगी कि यहाँ दो कार्ड जब एक साथ आते हैं तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी चैरिटी करनी है, स्पिरिचुअल बनने की ध्यान भगवान की तरफ लगाना है। और अगर आपने कोई मन्नत मांग रखी है अपने रिश्ते को लेके, तो जहाँ वैसे कोई रिश्ते को अलावा लेके उस मन्नत को पूरा करना है। तो ये थी आज की रीडिंग जिसका टॉपिक था कि उस पर्सन, उनके दिल में आप हो या वो। तो गाइज उनके दिल में आप हो, यहाँ ना कोई फाइनेंस आया है, ना कोई फीमेल आई है और ना ही कोई फैमिली मेम्बर आया है। यहाँ आया है तो सिर्फ आप लोगों का एक बुरा वक्त, समय ख़राब, और दूसरा आपको उन्होंने ज़्यादा टेंशन दी है, वो चीज़ धीरे धीरे वक्त सारी चीज़ें अपने हाथ में लेके आपको सूरज की अच्छी किरण रोशनी वाली ज़िंदगी देगा। तो आप चलिए दो कार्ड निकालते हैं कि वो आपको कौन सा मैसेज करना चाहते हैं, लव मैसेज उनके क्या है। जो चीज़ मुंह से नहीं कह सकते ये कार्ड बता देते हैं कि उनके लव मैसेज क्या है। एक कार्ड तो दो card. You, you hold my tight. चलो You are always ready to help me. तो गाइस देखिए उस इंसान को जिसने आपके लिए दो मैसेज ऐसे सोच रखे हैं, जो आपके लिए इतनी रिस्पेक्ट करते हैं, आपको प्यार भी इतना करते हैं, तो वो सिर्फ आपको ही पसंद करते हैं, उनके दिल में आप ही हो। अगर ये आपको रीडिंग पसंद आई हो तो प्लीज़ कीजिएगा लाइक शेयर कमेंट, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी, जो बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को तो आपने प्रेस करना ही है ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे आपके फ़ोन पर। अभी तक के लिए इतना ही, मिलूंगी नेक्स्ट, नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए God ब्लेस यू और जय माता दी।